जय हिंद। आज हम सभी को देखना है कि ये जो अगला कड़ी की ओर हम सभी बढ़ना है कि द्वीप समूह से रिलेटेड जो है कि प्रश्न कैसे जो पूछा गया था उसके बारे में देखना है। सबसे पहले कि आइए आगे बढ़ते हैं कि इसके बारे में देखते हैं कि कैसे किस प्रकार से हम सभी को अध्ययन करना है कि ये द्वीप समूहों के बारे में। आज सबसे पहले अगर द्वीप समूहों के बारे में अगर हम सभी बात करते हैं तो द्वीप समूह में यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले कहता क्या है कि बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप समूह, कि जो बंगाल के खाड़ी है ना, कहने के तात्पर्य है कि बे ऑफ जो बंगाल है, इस बे ऑफ बंगाल में जो क्या है कि अंडमान जो निकोबार द्वीप समूह है, तो इसी द्वीप समूह के बारे में पढ़ना है कि इसमें जो भी आठ सौ छियासी जो द्वीप समूह है, तो इसके बारे में देखना है कि आठ सौ छियासी जो भी द्वीप समूह है, तो सॉरी छत्तीस द्वीप समूह है, तो इन सभी को बारे में क्या करना है कि इस बंगाल की खाड़ी के बारे में देखना है। तो आप सभी देखिएगा, विशेष करके ध्यान रखिएगा इसको। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न की अगर बात करें तो कह रहा है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सर्वोच्च चोटी पल्याण शिखर यानी कि सेंडल जो पीक है ना, सेंडल पीक क्या है कि स्थित है, कहां पर स्थित है? कह रहा है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह के, यानी कि कह रहा है कि इस पूरे द्वीप समूह में जो है सेंडल पीक जो है, तो सेंडल पीक के बारे में विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ये सेंडल पीक जो है, तो सेंडल पीक किस द्वीप पर स्थित है, तो किस द्वीप पर स्थित है, कौन सा, तो सेंडल पीक की अगर हम सभी बात करते हैं तो यहां पर देखिएगा ऑप्शन ए दिया हुआ है कि आपको बेहद हिमालय में, सॉरी बेहद निकोबार में, यानी कि ग्रेट निकोबार की बात कर रहा है। उसके बाद कह रहा है कि मध्य अंडमान की बात कर रहा है, मध्य अंडमान में, उसके बाद कह रहा है लघु अंडमान में, फिर कह रहा है कि उत्तरी अंडमान में। आइए देखिएगा प्रश्न के सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है कि आईएएस दो हजार उन्नीस सौ छियानवे में ये पूछा हुआ था कि आईएएस जो पीरी जो है ना, तो उन्नीस सौ छियानवे में ये प्रश्न पूछा हुआ था। तो यहां पर ध्यान रखिएगा, तो क्या है कि पूछेगा कि जो सेंडल पीक है, कि जो सेंडल पीक जो चोटी है वो कहां पर स्थित है, तो यहां पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कहां पे, तो उत्तरी अंडमान में। कहां पर है, तो उत्तरी अंडमान में। तो जब उत्तरी अंडमान की बात करें तो उत्तरी अंडमान में विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इन्हीं क्षेत्रों में बाबू क्या है कि विशेष करके ध्यान रखिएगा, ये क्या है उत्तरी अंडमान। तो यहाँ पर अंडमान निकोबार, तो निकोबार का ये है, आइए अंडमान है, तो इन्हीं क्षेत्रों में क्या है कि स्थित है, तो इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न की बात करें कि दूसरा नंबर अगर प्रश्न की अगर हम सभी बात करते हैं तो दूसरा नंबर प्रश्न देखिए, कह रहा है कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंची ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? कह रहा फिर इसी के बारे में पूछ रहा है कि भाई साहब बार बार ये पूछ रहा है कि सबसे ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है, किसकी? तो अंडमान निकोबार की कह रहा है। तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर दिया हुआ क्या है कि एक सैंडल पीक दिया हुआ है, यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिएगा क्या सैंडल पीक, उसके बाद दिया हुआ कि माउंट थुरिलर दिया हुआ है, फिर से माउंट कोयल दिया हुआ है, फिर उसके बाद से दियाओलो दिया हुआ है। तो सैंडल पीक क्या है कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि सैंडल पीक आपको स्थित है, कहां पर स्थित है? तो सर्वोच्च चोटी है। इसकी ऊंचाई की अगर हम सभी बात करें तो 700 कितना कि 32 आपको मीटर है, कितना मीटर है? तो 732 मीटर इसकी ऊंचाई है। उत्तरी अंडमान द्वीप पर है, आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा। दिल्लीपुर जो है ना, दिल्लीपुर के निकट स्थित है। कहाँ पे? तो दिल्लीपुर जो है तो उस दिल्लीपुर के क्या है कि निकट स्थित है। तो आगे बढ़िएगा, फिर कह रहा है बाबू कि तीसरा नंबर प्रश्न को देखिएगा, तीसरा नंबर पर प्रश्न करा है अंडमान व निको निकोबार। अब यहाँ पर व निकोबार, उसके बाद डैश दे दिया। अब देखिए ये सस्पेंस रखा हुआ है अंडमान व निकोबार, और डैश दे के पूछ रहा है कि ये क्या है? बंगाल की खाड़ी से दो द्वीप है, बंगाल के खाड़ी में क्या है कि दो द्वीप है। दूसरा कह रहा है बंगाल के खाड़ी में द्वीप समूह है। फिर कह रहा है कि अरब सागर में इस अरब सागर में क्या है कि द्वीप समूह है। उसके बाद कह रहा है कि हिंद महासागर हिंद महासागर में जो क्या है कि दो द्वीप है। तो देखिए ये एमपी पीसीएस पीरी क्या पूछा था, उन्नीस सौ तिरानवे में पूछे पूछा था ये प्रश्न को, विशेष करके ध्यान रखिएगा। अगर हम सभी इसके बारे में बात करें तो कहता है कि ये क्या है, इसके बारे में कह रहा है कि ये क्या है बताइए। तो यहाँ पर आगे के सेंटेंस को जो पूरा करना है तो कह रहा है कि बंगाल के खाड़ी में दो द्वीप है, यानी कि ये कह रहा है दो द्वीप है। और जब दो द्वीप की अगर बात करें, यानी कि आप जान रहे हैं कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 836 द्वीप है। और उस 836 द्वीपों का क्या है कि ये समूह है। और जब समूह है तो यहाँ दो कह रहा है, तो एक बात ध्यान रखिएगा, तो ये भी क्या है कि गलत है, विशेष करके ऑप्शन नंबर एक गलत है। फिर कह रहा है बंगाल के खाड़ी में द्वीप समूह है, ये कह रहा है कि भाई साहब सही है। तभी भी हम आपसे बार बार कहते हैं कि आईएएस का प्रश्न जैसा क्या करिए कि इसको भी सॉल्व करने का प्रयास करिए, यानी कि पूरी स्टेटमेंट को पढ़िए, और जब पूरी स्टेटमेंट आप पढ़ते हैं तो उसके बाद क्या करिए कि सॉल्व करने का प्रयास कीजिए। ये नहीं कि एक ऑप्शन सही लगा उसको मारकर और आगे बढ़ गया। तो यहां पर आगे आइए, फिर कह रहा कि अरब सागर में द्वीप समूह है, गलत है, क्योंकि अरब सागर आप जानते हैं कि विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अरब सागर ये पश्चिमी क्षेत्रों में, इन क्षेत्रों में है, आ इन क्षेत्रों में जो अरबियन जो सी है, तो विशेष करके अरबियन सी है, तो यहाँ पर क्या है कि लक्ष्य आइलैंड है, लक्षद्वीप आइलैंड है, लक्ष्य आइलैंड है। तो जब लक्षद्वीप समूह इन क्षेत्रों में है तो लक्षद्वीप समूह है, आ इधर क्या है अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, तो हम कैसे कहते हैं कि ये तो बे ऑफ बंगाल में है, कहाँ पर है? बे ऑफ बंगाल में। तो विशेष करके ध्यान रखिए ये भी ऑप्शन क्या है गलत। फिर कह रहा है कि हिंद महासागर में दो द्वीप है। अब पूरी हिंद महासागर की अगर हम सभी बात करें तो भाई साहब यहाँ पर देखना कि पूरी अगर हिंद महासागर की ये पूरी क्षेत्र जो है तो इस हिंद महासागर में दो ही द्वीप है। अब फिर ये 800 आपको क्या है कि 36 जो द्वीप है, फिर से ये 36 सॉरी द्वीप जो है कि आपको लक्षद्वीप में है, कुल मिलाकर दो ही द्वीप है, नहीं तो ये भी क्या है कि गलत कर रहा है। तब ये हम लोगों को मिल रहा है कि ऑप्शन नंबर बी क्या है कि सही है। तो यहाँ पर एमपीपीसीएस उन्नीस सौ तिरानवे में प्रश्न के पैटर्न को जब समझेंगे ना आप, तब ये आपको महसूस होगा कि नहीं किस प्रकार से प्रश्न पूछता है। आप डायरेक्ट पढ़ते हैं थ्योरी और उसके बाद थ्योरी पढ़िए तो उसकी चौहद्दी को तैयार करिए, जिस प्रकार से अपने घर के पास में पड़ोस में चाचा रहते हैं, कौन से सिंह साहब रहते हैं, कौन पंडित जी रहते हैं, कौन यादव जी रहते हैं, कौन सैनी जी रहते हैं, कौन मौर्या जी रहते हैं, किस प्रकार से आप नजर रखते हैं कि हमारे घर के बगल में इस बिरादरी के व्यक्ति रहते हैं। उसी प्रकार से यह भी कहता है कि जहां पर आप पढ़ते हैं उसके क्या चारों साइड को आप ध्यान रखिए, उसके बाद आपको उसको सॉल्व करने के प्रयास करिएगा तो उस सॉल्व होगा आपसे। तो आइए यहाँ पर देखते हैं बी नंबर ऑप्शन क्या है कि सही है, ये बंगाल के खाड़ी के द्वीप समूह है, विशेष करके ध्यान रखें। फिर कहता है कि भाई साहब चार नंबर प्रश्न को देखिए, और चार नंबर प्रश्न को बड़ी पसंद से पढ़िएगा बाबू। बड़ी दुर्भाग्य आज का रहा कि आज क्या है कि लाइव नहीं हो पाए, मगर तभी भी ये वीडियो आपको पहुंचेगा बहुत जल्द। उसके बाद देखिएगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या कितनी है भाई साहब। फिर कहता है प्रश्न, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की संख्या की अगर बात करें, यहां पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अगर हम सभी बात करें तो यही है अंडमान निकोबार। इसी में हमने आपको पहले ही बताया था कितना है कि 836 द्वीप है। सबके बारे में देखेंगे आगे चलकर। उस ऑप्शनवा में देखते हैं हम लोग कि इस जो ऑप्शनवा जो है, इस ऑप्शनवा में कितना आपको द्वीप दिया हुआ है। तो इस ऑप्शन में देखते हैं तो दिया हुआ है भाई साहब ऑप्शन ए में दो सौ, तो ये भी गलत है। हम तो देख ले रही है कितना कि आपको कितना देखे थे भाई साहब इस कि आपको 836, मगर इसमें मिल रहा है 200, तो यह गलत है। फिर यहाँ पर देख रहे हैं बी में 240, ये भी क्या है कि गलत है। फिर भी कह रहा है कि 220, ऑप्शन सी नंबर भी गलत है बाग। फिर उसके बाद देखने को मिल रहा है कि ये 250, ये भी गलत है। आई कहाँ पूछा हुआ है भाई साहब, तो ये झारखंड पीसीएस 2003 में जब बिहार से ये अलग भई रहे तो एकर मती थोड़ा घूम गई रहे, और जब बिहार से ये अलग हुआ था तो इसका मती थोड़ा डिस्टर्ब हो गया था। तो अभी बताइए यहाँ के कमीशन ने कैसा क्वेश्चन बनाया। अब बताइए इसमें ऑप्शन सही नहीं, आई इसमें लिख देता कि नॉन ऑफ आपको क्या कि दिस, नॉन ऑफ क्या कि दिस, तो विशेष करके एनओटी लिखने में क्या जा रहा था इसका, तो झूठ मूठ की ये क्वेश्चन को स्टार दिलवा दिया है कि नहीं। तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिए, अगर यूपीएससी ऐसा पूछता है तो जो मैक्सिमम द्वीपों की जो संख्या होती है उसको शामिल कर कर क्या करते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। किंतु यहाँ पर देखिए स्टेट कमीशन जब पूछा हुआ है तो जब इसमें दो सौ, दो सौ चालीस, दो सौ बीस या दो सौ पचास, यहाँ पर देखने को मिल रहा है कितना कि आठ सौ कितना है कि छत्तीस द्वीप है।
836 द्वीप है तो इसे दूर दूर तक नहीं है तो हम क्या मारेंगे जब इसमें नन ऑफ दिस दिया ही नहीं है तो ये क्वेश्चन ही गलत था उस समय के अकॉर्डिंग। काहे कि आप क्यों गलत था तो मैंने आपको बता दिया कि उसी समय बिहार से अलग हुआ था तो इसका दिमाग उस समय डिस्टर्ब हो गया होगा। तो याद रखिएगा, यहाँ बता दीजिएगा 836 द्वीप समूह है, मुख्य द्वीपों की संख्या कितनी है, 22 है। तो ये भी क्या है कि ऑप्शन नंबर इसका ये आपको क्या है कि 36 है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं भाई साहब, फिर ये पूछने वाली प्रश्न है, देखिए ये प्रश्न के एक लाजवाब है, इसी प्रश्न को हम लोग खोजते हैं कि भाई साहब आ जाओ तुम, है कि नहीं। कभी देखो अखाड़ा में कभी लड़ो तो कमजोर पहलवान से मत लड़ो, अगर उसे अगर हारोगे तो तुम्हारी बेइज्जती होगा, अगर जीतेगे भी तो लोग कहेंगे भाई वो तो कमजोर था, है कि नहीं। तो कभी मजबूत पहलवान से लड़ने के लिए सोचो। तो यहाँ पर देखो पूछा हुआ कब, उत्तर प्रदेश पीसीएस पीरी 2005 में भाई साहब कब पूछले रहे तो 2005 में। और जब पूछा था तो इसमें क्या कह रहा है, तो हिंदी में साफ साफ लिख दे रहा है कि भाई साहब बताइए कि 10 डिग्री जो चैनल है और 10 डिग्री चैनल किसको क्या करता है, तो पृथक करता है। अब पृथक करता है यानी कि अलग करता है 10 डिग्री। अब 10 डिग्री चैनल किसको अलग करता है, तो यहाँ पर दिया हुआ ऑप्शन एक हरा डैश दे दिया है कि अंडमान को निकोबार द्वीप से, किसको, अंडमान को निकोबार द्वीप से, है कि नहीं। फिर उसके बाद कहता है कि अंडमान को म्यांमार से, फिर कहता है भारत को श्रीलंका से। तो भारत और श्रीलंका को अलग कौन करता है भाई साहब, तो पाक जल संधि। कौन सा, तो पाक जल आपको क्या कि संधि, वाटर स्टेट जो है ये अलग करता है। फिर कहता है कि इसको विशेष करके भाई साहब म्यांमार अंडमान को कौन करता है, तो कोको द्वीप, कोको आपको कोको जल संधि, कौन से जल संधि, तो कोको आपको क्या कि जल संधि, कोको आपको क्या कि जल संधि। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब म्यांमार के जो कोको द्वीप है ना, कोको द्वीप जो बंगाल के खाड़ी में है उसको और क्या कहता है कि अंडमान को अलग कौन से करता है, तो कोको द्वीप, कोको आपको स्टेट करता है। तो यहाँ पर ध्यान रखिए, तो ये भी गलत है। ए नंबर पर हम अभी दाव रखे हुए हैं, बी नंबर, सी नंबर भी, बी नंबर भी गलत है, सी नंबर भी गलत। फिर कर लक्षद्वीप को मालदीव से अलग करता है, लक्षद्वीप को किससे अलग करता है, तो मालदीव से अलग करता है। तो लक्षद्वीप को अगर मालदीव से अगर हम सभी बात करें तो यहाँ पर देखिएगा 9 डिग्री चैनल आपको करता है, तो इसको विशेष करके सॉरी 8 डिग्री चैनल करता है। तो इसको 8 डिग्री जो चैनल करता है तो भाई साहब ये भी सही नहीं है, यानी कि ए नंबर इसका क्या है कि सही है। विशेष करके ध्यान रखिएगा क्या है कि ए नंबर आपको सही है। नेक्स्ट देखो भाई, विशेष करके ध्यान रखना, नेक्स्ट की अगर हम सभी बात करें, नेक्स्ट प्रश्न यहाँ दिया हुआ नीचे, फिर देखो आपको छह नंबर प्रश्न की अगर बात करें, छह नंबर प्रश्न की अगर बात करते हैं हम सभी, पांच हो गया, सॉरी छह नंबर प्रश्न की बात करते हैं। तो यहाँ पर देखा, निम्नलिखित द्वीप, द्वीपों के युग्मों में से कौन सा एक दस अक्षांश जलमार्ग, दस अक्षांश, भाई साहब साफ साफ क्यों नहीं लिखे कि दस डिग्री ही चैनल, तो दस अक्षांश क्या करें, दस अंश क्या करें कि जलमार्ग, यानी कि दस डिग्री जो अलग करती है, किसको किसको करती है, तो अभी आपने बताया, तो आपको क्या अंडमान और निकोबार को, किसको कहता है, ऑप्शन ए अंडमान निकोबार। फिर कह रहा है कि निकोबार और क्या है सुमात्रा, है कि नहीं, तो निकोबार और सुमात्रा की बात करें तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको यहाँ पे क्या है कि ए नंबर क्या है कि सही हो रहा है, कौन सा ए नंबर। अब देखो भाई फिर प्रश्न आपको देखिए यहाँ पर दिया हुआ कि अगर प्रश्न की बात करें कि दिया हुआ है कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के सर्वोच्च चोटी, ये तो बढ़ा दिए थे। नेक्स्ट अब आगे बढ़ते हैं, देखिए ए नंबर सही था। फिर सात नंबर प्रश्न को देखिए, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस द्वीप युग को टेन डिग्री चैनल अलग करते, फिर बार बार पूछा है, ये कब पूछा था भाई, उत्तर प्रदेश जो है कि सिंपल प्री में पूछा था आपको, स्पेशल प्री में 2000 यूडीसी में, एलडीसी में 2010 में पूछ ले रहे, कब पूछा था, तो 2010 में ये पूछा हुआ था। फिर कह रहा है कि ये 10 डिग्री, भाई साहब 10 उसको लिख दिया हिंदी में, कहा कि बताइए ना 10 डिग्री इसको कौन से करता है, तो आपको पता ही है कि अंडमान निकोबार को है कि नहीं। तो चलिए पढ़ लेते हैं। लक्षद्वीप और मिनिकाय को, तो यहाँ पर इसको 9 डिग्री करता है, कौन डिग्री, 9 डिग्री। दक्षिण अंडमान और लिटिल अंडमान को, यह भी क्या है कि गलत है, आपको सी नंबर क्या है कि सही है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा। फिर देखो बाबू एक प्रश्न ये देखो मजेदार है, जब स्टेटमेंट पर प्रश्न अगर देगा, इसी को बुलाहट हम लोग कहते हैं। कहता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, आगे डैश कह रहा है कि निम्नलिखित कथन दिया हुआ है, यानी कि तीन या चार आपको क्या कि कथन जब दिया होगा तो उस तीन या चार कथनों में से कोई दो कथन सही होगा या तीनों कथन सही होगा या एक भी कथन सही नहीं होगा। तो इसमें कह रहा है कि बैरन जो द्वीप है ना, ज्वालामुखी, एक सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि भारतीय राज्य क्षेत्र में स्थित है, ये तो आपको विशेष करके ध्यान रखिएगा, ये सही है। भारत में एकलौती जो बैरन द्वीप है वो कहाँ है, तो बंगाल के खाड़ी में जो वेस्ट बंगाल एरिया है ना वहीं पर स्थित है। कहाँ पर स्थित है, तो जो विशेष करके ध्यान रखना कि बैरन द्वीप, आप बैरन विशेष करके ध्यान रखना यहाँ पर है कि बैरन द्वीप की अगर बात करें तो इसी क्षेत्र में है भाई साहब, इसी क्षेत्र में जो बैरन द्वीप है, इसी बैरन द्वीप क्या है कि सक्रिय ज्वालामुखी का जो क्षेत्र है, तो इसको विशेष करके एकलौती है। कहाँ पे, तो एकलौती है, विशेष करके ध्यान रखिएगा कि एकलौती क्या है कि ये है, तो ये तो स्टेटमेंट सही हो रहा है। फिर कह रहा बैरन द्वीप ग्रेट निकोबार के लगभग 140 किलोमीटर पूरब में स्थित है। भाई साहब इसका पूरब उधर कह रहा है, ये तो इधर है, तो तो ये भी क्या है कि गलती है, तो इसको दोनों ये गलती है। तो इसको विशेष करके उन्नीस सौ ग्यारह इक्यानवे में ये उद्भव ये भी ये गलत है, विशेष करके ध्यान रखिए ए नंबर क्या है कि इसका सही है। फिर देखो नौ नंबर प्रश्न की अगर हम सभी बात करें तो कह रहा है बैरन द्वीप अवस्थित है कहाँ पे, तो कह रहा है बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, भूमध्य सागर में और चीन सागर में, नहीं तो कहाँ पे, तो बंगाल की खाड़ी में। ये नंबर क्या है कि सही है, ये आपको विशेष करके ध्यान रखिए। फिर दस नंबर प्रश्न को देखिए, ये देखो उत्तर प्रदेश पीसीएस 2010 में पूछा था, उत्तर प्रदेश पीसीएस आपको क्या 2010 में पूछा था, इसको ध्यान रखिएगा। दस नंबर प्रश्नों की अगर हम सभी बात करें तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत के किस द्वीप पर उद्गम ज्वालामुखी है, माने कह रहा है कि सक्रिय ज्वालामुखी, हरदम मान लीजिए कि जो उद्गम माने फेंकती है, हरदम आपको ज्वालामुखी उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिए। फिर कह रहा है कि आपको बैरन द्वीप, कार निकोबार और लिटिल निकोबार इस पर होती ही नहीं, उत्तरी अंडमान में इसमें भी नहीं होती है। तो आपको बैरन जो है कि द्वीप इसको विशेष करके ध्यान रखिए। ये एमपी पीसीएस का पूछ ले रहे तो 2016 में पूछा हुआ था। इस प्रश्न को भी विशेष करके ध्यान रखिए, बहुत बार देख रहे हैं कि ये प्रश्न पूछ रहा है बैरन द्वीप, क्योंकि भारत में एकमात्र एकलौती ऐसी द्वीप है कि जहां पर क्या है कि सक्रिय ज्वालामुखी क्या आपको पाई जाती है, एनी टाइम आपको यहाँ पर उद्वेदित होता रहता है। और सक्रिय ज्वालामुखी के देखो बाबू तीन प्रकार के ज्वालामुखी, एक सक्रिय ज्वालामुखी, एक सुसुप्त ज्वालामुखी और क्या एक मृत ज्वालामुखी। मतलब कि कई वर्षों पे मान लो कि 40 साल 50 सालों पर आपको क्या कर रही हो कि आपको उद्वेदन हो रहा है, तो इसे सक्रिय कहते हैं लगातार। उसके बाद क्या है कि 100 सालों या 200 सालों पर कभी उद्वेदन हुआ तो फिर उसको हो रहा है, तो उसको क्या कहते हैं कि आपको सुसुप्त। उसके बाद मृत ज्वालामुखी की उस ज्वालामुखी से उद्वेदन अब क्या हो गया है कि बंद हो गया है, और यहाँ पर पेड़ पौधा क्या हो गया कि आपको जम गया है या झील का निर्माण हो गया। तो तीन प्रकार के जब ज्वालामुखी आपको पाई जाती है तो विशेष करके ध्यान रखिएगा, तो ये बैरन जो द्वीप है ना भारत में एकलौती है जहां पर इसको पाया जाता है। फिर इसके बाद देखिए डी नंबर कहता है, आप सॉरी ग्यारह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? फिर कहता है यहाँ पर देखिए, तो ये उत्तर प्रदेश पीरी आपको पूछा था 2015 में, और ये भी क्या है कि बैरन द्वीप। ये देखिए कितना इंपॉर्टेंट ये है। और इंपॉर्टेंट होने के लिए क्या है कि एकलौता है, और कोई चीज अकेला होता है तो उसका वैल्यू बढ़ जाता है, है कि नहीं। तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कि बैरन जो द्वीप है ये कहाँ पर है, तो ये वेस्ट बंगाल में है, विशेष करके ध्यान रखिएगा। अब बे ऑफ बंगाल के खाड़ी में स्थित है, तो इसको ध्यान रखना। फिर कहता है कि श्रीहरिकोटा जो द्वीप अवस्थित है कहाँ अवस्थित है, तो इसको ध्यान रखिए। फिर कहता है कि चिलिका चिल्का झील के समीप नहीं, आपको महानदी के क्या मुहाने के समीप। फिर कहता है कि पुलिकत झील के समीप। अब पुलिकत झील आपके क्या है कि सी नंबर क्या है कि सही है, ये पुलिकत झील का, क्योंकि यहां पर विशेष करके ध्यान रखिएगा।
कि सतीश धवन जो अंतरिक्ष जो क्षेत्र है ना, जो आपको क्या प्रक्षेपण जो क्षेत्र, यहीं पर क्या है कि स्थापित किया गया है केंद्र जो है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि ये कहाँ पर है, पुलिकत झील के जो सीमा पर स्थित है। अगर पुलिकत झील की अगर हम सभी बात करें, यहाँ पर थोड़ा सा भाई साहब देखिएगा कि पुलिकत झील यहीं पर आपको मिलेगा। यहाँ पर देखो बाबू, यहाँ पर क्या है कि पुलिकत झील, और जब पुलिकत झील का एरिया यही है, विशेष करके ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, और जब आगे बढ़ते हैं तो इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। अब इसके बाद देखिए, कह रहा है कि राम सेतु शुरू होता है कहाँ से, धनुषकोंडी से। कहाँ से होता है, तो धनुषकोंडी से। इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। ये तीनों ऑप्शन क्या है कि इसको गलत है, रामेश्वरम से नहीं, धनुषकोंडी से, इसको विशेष करके ध्यान रखिए। निम्नलिखित में से कौन से भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है? कह रहा है कि ग्रेट निकोबार से तो सुमात्रा जो द्वीप है ना, और सुमात्रा जानते हैं किसके लिए प्रसिद्ध है, तो लौंग के लिए है। तो ये आपको कहाँ पर स्थित है, तो इससे क्या है कि समीप है, किससे समीप है, तो ग्रेट निकोबार से क्या है कि ये समीप है, तो इसको सुमात्रा, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बाबू आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कि हम लोगों ने ये सभी के सभी जो देख रहे थे, ये कहाँ के देख रहे थे, बे ऑफ बंगाल के खाड़ी के जो द्वीप को देख रहे थे, बे ऑफ बंगाल के खाड़ी को। अब देखेंगे अरब सागर के, अरब सागर के क्या आपके द्वीप समूह के बारे में। अरब सागर में जो स्थित है ना द्वीप, कि जो क्या है कि ये अरबियन जो सी है, तो इसमें जो आइलैंड है, तो इस आइलैंड के बारे में देखेंगे। तो इसमें कह रहा है कि अरब सागर के द्वीप समूहों के बारे में ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है, एक नंबर कह रहा है प्रश्न, लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? कह रहा है हिंद महासागर, नहीं गलत। कह रहा है अरब सी, ये भी इसको भी गलत कर दे, नहीं, बी नंबर क्या है कि सही है। अब विशेष करके बंगाल की खाड़ी गलत, आपको कह रहा है प्रशांत महासागर, ये भी क्या है गलत। ये 1990 में एमपीपीसीएस में पूछ रहा, पूछा हुआ प्रश्न है कि लक्षद्वीप कहाँ है। अब देखो कितना पहले इजी प्रश्न पूछता था, अब ऐसा प्रश्न नहीं पूछेगा। ये सब पूछेगा एसएससी में पूछेगा, आपको रेलवे में पूछेगा, या ढेर से ढेर पूछ लेगा तो क्या कि जो है कि थोड़ी सी उससे उच्चस्थ जो है, ऊंच है जो कंपटीशन, उसमें पूछेगा। दूसरा देखिएगा, कह रहा है कि निम्नलिखित में से भारत के किन भाग में सामान्यतः प्रवाल द्वीप पाए जाते हैं। प्रवाल द्वीप यानी कि प्रवाल द्वीप की बताएं तो मैंने आपको बताया था कि प्रवाल मतलब क्या कि एक क्या होता है कि कोरल रीफ के बारे में बात कर रहा है कि कोरल रीफ यानी कि उस कोरल रीफ का निर्माण कैसे होता है, तो एक पॉलिप नामक जीव होता है। कौन सी? एक पॉलिप नामक जीव। आप पॉलिप कहने के तात्पर्य है जैसे घोंघा आप लोगों ने देखा होगा, दोहना देखा होगा या ऐठा आपने देखा होगा, तो उसी प्रकार की एक दीप, थी जीव होता है। और उस जीव की विशेषता क्या है कि विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इसको रहने के लिए क्या होना चाहिए, यही क्या है कि पॉलिप है। अब पॉलिप के विशेष करके ध्यान रखिएगा, मान लीजिए कि ये पॉलिप है और ये पॉलिप है।
अब पलिप क्या है कि जीव है। ये पलिप नामक जो जीव है, विशेष करके ध्यान रखिए, तो इसे रहने के लिए जो स्थान होना चाहिए ना, इस पलिप को रहने के लिए जो स्थान होना चाहिए, तो स्थान ऐसा होना चाहिए कि जिस जल के क्या हो कि टेम्परेचर में ज्यादा वृद्धि ना हो और ज्यादा ना ही कम हो। यानी कि कहने का मतलब है कि गर्म टेम्परेचर में, गर्म गर्म जल में ये नहीं रहता और ठंडा जल में भी नहीं रहता। यानी कि इसके रहने के स्थान होना चाहिए तो 22 डिग्री विशेष करके सेल्सियस होना चाहिए। दूसरी चीज है कि जिन क्षेत्र में क्या हो कि पोल्यूशन की जो है, पोल्यूशन की मात्रा कम होना चाहिए, पूरा पोल्यूशन नहीं होना चाहिए, उन्हीं क्षेत्रों में ये क्या पाए जाते हैं। तीसरी चीज कि आपकी लवणता यानी कि सॉल्ट की मात्रा क्या हो कि ज्यादा ना हो और कम भी ना हो, यानी कि सॉल्ट की मात्रा भी अगर ज्यादा रहेगा तो उन क्षेत्र में ये नहीं पाए जाएंगे। ये देखो, इसको मीठा चीज ये थी, आपको क्या मीठा सही लगता ही नहीं है इस पलिप नामक जीव को। अब विशेष करके ध्यान रखिए कि ये पलिप नामक जो जीव है ना, ये करता क्या है कि इसके शरीर पर जो सेवाल लगा रहता है, क्या तो सेवाल, और सेवाल जो लगा रहता है तो सेवाल से क्या करता है कि पचहत्तर प्रतिशत जो भोजन बनाता है। अब मुख से जो भोजन क्या करता है तो 25 परसेंट क्या करता है कि मुख से भोजन करता है। और सेवाल से किससे करता है, सेवाल से ही भोजन, तो पचहत्तर प्रतिशत, यानी कि पूरी जो इसके शरीर पर जो सेवाल लगा हुआ है तो उस सेवाल से 75 परसेंट भोजन करता है। अगर किसी कारणवश अगर जल की मात्रा, टेम्परेचर की मात्रा बढ़ जाए जल में, तो टेम्परेचर जब बढ़ जाएगा तो ये क्या करेगा, अपने शरीर से सेवाल को उतार कर फेंक देता है, आज इसको गर्मी होने लग जाता है। जब फेंक देता है तो इस कारण से क्या होता है कि कमजोर होने लग जाता है। और जब कमजोर होता है तो किसी को अगर एकता सीखनी है तो इसी सबसे सीखनी चाहिए, क्योंकि एक ही जगह क्या करेगा कि ये मरेगा, और जैसे एक ही जगह फिर दूसरों आके मरेगा, फिर तीसरा भी एक ही जगह आकर मरेगा। ऐसा क्यों कि इसके पास कह सकते हैं कि बुद्धि भी नहीं है, क्योंकि ये अपने मित्र को देखता है कि यहाँ ये स्थित है, इसके मतलब कि यहाँ रहने लायक एक उचित वातावरण है और उचित क्या है कि आपको पर्यावरण है, तो उस कारण से वो आकर इकट्ठा होता है। मगर वो जानता है कि नहीं, ये मित्र तो क्या है कि बाद में वो मर जाता है, उसके ऊपर वो मरता है, उसके ऊपर वो मरता है। तो विशेष करके ध्यान रखिए। तो कभी-कभी आप भी जान लीजिए कि भीड़ जिस दिशा में जा रही है, हो सकता है कि वो भीड़ जिस दिशा में जा रही है वो दिशा सही नहीं हो, कभी गलत भी हो सकता है। तो भीड़ को देख कर ना जाइएगा। इसीलिए गांव के लोग कहते थे कि देखते हैं कि भेड़िया धसान, मतलब कि भेड़ अगर एक कुआं में गिर गई तो सब भेड़ गिर जाएगी, क्योंकि वो भेड़ों को देख कर चलती है। तो भेड़ की तरफ नहीं चलना चाहिए, कितना ही अच्छा चीज हो या कितना ही मान लीजिए कि कोई खराब चीज हो, तो वहां जब भी आप जाते हैं तो उसको जानिए, परखिए, अपनी बुद्धि से क्या करिए कि दिमाग से उसको आपको हैंडल करिए। तो यहां पर ध्यान रखिएगा।
तो इस सवाल है मुख से। दूसरी चीज, अगर मान लीजिए कि नमक की मात्रा बढ़ जाए जल में तो मुख से भोजन करना कम कर देता है। दूसरी चीज पोल्यूशन की मात्रा, यानी कि जल में क्या हो कि तेल का रिसाव हो जाए, जहाज जो जाती है, या लकड़ी का बुरादा हो जाए तो उससे मुख में फंस जाता है। जब मुख में फंस जाता है ना तो चिपचिपा होता है तो खाना छोड़ देता है। तो इन कारणों से ये मरता है। तो उसी प्रकार से पूछ रहा है कि पाए जाते हैं किन क्षेत्रों में नहीं पाए जाते हैं। तो यहाँ पर विशेष करके ध्यान रखिए किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं, तो आपको लक्षद्वीप के क्षेत्रों में, क्योंकि सुंदरबन के जल क्या है, मीठा है, खंभात के खाड़ी के निकट में क्या है, मीठा है, रामेश्वरम में भी क्या है कि मीठा। तो यहाँ पर लक्षद्वीप के समीप आपको झारखंड क्या पूछा था पीसीएस 2021 में, आज से एक डेढ़ साल पहले ये प्रश्न पूछा था। तो देखो भाई ये किस प्रकार के इंपॉर्टेंट है। फिर कहता है ये देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रवाल द्वीप है, तो लक्षद्वीप, इसमें कह रहा है नुमूर द्वीप, कार निकोबार, अंडमान, ये तीनों क्या है कि गलत है। तो लक्षद्वीप पर क्या है कि इन्हीं क्षेत्रों में क्या आपका जो है कि पाए जाते हैं, आपको क्या है विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको प्रवाल द्वीप, और जब प्रवाल बताएंगे तो कैसे उसका निर्माण होता है तो इसके बारे में भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट, अब दुनिया के सबसे बड़ी जो प्रवाल भित्ति द्वीप क्या है कि ग्रेट बैरियर रीफ है, और जो कहाँ पे है तो ऑस्ट्रेलिया के पूरब क्षेत्र में है, जिसको कोरल रीफ भी कहते हैं, कोरल सी में। फिर देखो भाई चार नंबर प्रश्न कह रहा है कि लक्षद्वीप टापू अवस्थित है। लक्षद्वीप टापू कह रहा है, देखो देखो गांव में जो अब बाद में कुछ दिन में क्या करेगा कि भिंडुक यूज करेगा कि जो दियर में क्या होता है कि भिंडुक जो मिलता है, आप देखते होंगे छोटी छोटी क्या करती है कि जो एक होती है आपको कीड़ा चींटी की तरह, वो माटी ला ला के इकट्ठा कर देती है, और इकट्ठा करेगी तो कैसा बना देगी, तो ऐसे करके बना देती है। तो यही कह रहा है कि टापू जो है, और टापू चाहे नदी में जाते हो पानी जहां सूख गया होता है तो टापू दिखता है ना, यही जो टापू के कह रहा है कि कहाँ स्थित है, तो कह रहा है कि दक्ष दक्षिण पश्चिम भारत में, कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम, तो भारत के पता करो पहले साइड पता करो कि कहाँ स्थित कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम, तो दक्षिण पश्चिम यानी कि यही है आपको वेस्ट साउथ, तो साउथ वेस्ट की अगर बात कर रहा है, दूसरा नंबर कह रहा है कि आपको दक्षिण भारत में, अगर दक्षिण भारत की बात करें तो नहीं, तो ऑप्शन नंबर ए क्या है कि सही है, कह रहा है कि दक्षिण पूर्व भारत में नहीं, ये भी क्या है कि गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये ये नंबर क्या है कि सही है, विशेष करके ध्यान। फिर कह रहा है कि लक्षद्वीप के कितने द्वीप है, तो इसमें छत्तीस द्वीप है। कितने द्वीप है, तो छत्तीस। बीपीएससी 2001 में पूछा ले रहे, कहाँ पूछा था भाई साहब, बिहार पीसीएस 2001 में पूछा हुआ था। कब पूछा था, तो छत्तीस गो द्वीप है। देखो बिहारों का ऐसा प्रश्न पूछता है, इसमें कोई जाने नहीं है। अभी फिर बारह तारीख के होने वाला है, ध्यान रखिएगा। द्वीपों का समूह लक्षद्वीप कह रहा है, द्वीपों का समूह लक्षद्वीप डैश कर रहा है, प्रवाल की उत्पत्ति का कह रहा है कि प्रवाल ज्वालामुखी का उत्पत्ति नहीं, ज्वालामुखी नहीं है, मृदा का निक्षेपण नहीं, उपयुक्त में से कोई ठीक नहीं है, नहीं कह रहा है कि प्रवाल की उत्पत्ति, ये प्रवाल की उत्पत्ति का देन है, ये पूछा था बीपीएससी उन्नीस सौ चौरानवे में पूछा था, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। प्रश्न ठीक है, यहाँ पर प्रश्न जब पूछता है तो इसको विशेष करके देखिए, इस प्रश्न में जान है, अब कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भीति नहीं पाई जाती है, नहीं पाई जाती है। अब कह रहा है कि खंबे की खाड़ी में, तो आप बाबू देखो, फिर कह रहा है मनार की खाड़ी में, कच्छ की खाड़ी में, लक्षद्वीप में है कि नहीं, मिनिकाय, तो इसमें मनार की खाड़ी में भी पाई जाती, विशेषकर कच्छ की खाड़ी में भी ध्यान रखिएगा, लक्षद्वीप में भी, मगर यहाँ खंबे की खाड़ी जो कहाँ पे है, तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि इन्हीं क्षेत्रों में जो आपको नहीं पाई जाती है। क्यों नहीं पाई जाती खंबे की खाड़ी में? तो यहीं पर आपको क्या करती है कि नर्मदा अपनी जल को विसर्जित करती है। तो नर्मदा में खारा पानी है कि मीठा? तो मीठा पानी आपको मिलेगा। तो नर्मदा नदी में क्या है कि आपको मीठा पानी, तो नर्मदा यहीं पर जल को विसर्जित करती है। इस कारण से यहाँ पर क्या कि प्रवाल का निवास स्थान नहीं है। बिहार पीसीएस पीरी 2019 में पूछ ले रहे, तो इसको ध्यान में आप सभी रखेंगे। नेक्स्ट पूछे आठ नंबर प्रश्न कर रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप भारतीय तट रेखा के सुदूर सुदूरवर्ती द्वीपों की श्रेणी में आता है? कि सुदूरवर्ती, तो इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि मिनिकाय द्वीप कौन सा, तो मिनिकाय द्वीप ये एलडीसी यूडीसी में पूछल रहे, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय द्वीपों में से कौन सा द्वीप भारत एवं श्रीलंका के मध्य स्थित है? तो रामेश्वरम, कौन सा है? तो रामेश्वरम, यहीं पर रामेश्वरम स्थित है। ये है क्या है कि श्रीलंका, जो अभी देखते हैं कि बहुत सारा दिवालिया हो गया है, इसी के बीच में क्या है कि ये है रामेश्वरम। तो विशेष करके ध्यान रखिएगा कि रामेश्वरम जो द्वीप है, तो ये क्या है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये किसके बीच में है? तो भारत और क्या है कि ये श्रीलंका के बीच में कौन सा है? तो रामेश्वरम है। तो रामेश्वरम हालांकि भारत के ही पार्ट है, ये मत सोच लेना कि अलग से। फिर उसके बाद देखो बाबू, फिर कह रहा है कि यहाँ पर देखिए ये पूछ ले रहे यूपी पीसीएस 2006 में, उत्तराखंड आपको पीसीएस 2010 में रिपीट कर दिया था क्वेश्चन हुआ हुआ। फिर कहता है कि एक द्वीप पर निम्नलिखित भारत का बड़ा नगर है, बड़ा नगर कि माने एक द्वीप पर निर्मित भारत का सबसे बड़ा नगर, भारत का सबसे बड़ा नगर बताओ। अब भारत का सबसे बड़ा नगर की बात करें तो ऑप्शन ए देख रहा है, कह रहा है पणजी, ये भी नहीं, रामेश्वरम कह रहा है कि नहीं आपको पोर्ट ब्लेयर, नहीं आपको क्या मुंबई क्या है कि ये द्वीप पर स्थित है, मुंबई द्वीप, मुंबई क्या है कि एक द्वीप पर स्थित है। तो इसको ध्यान रखिएगा कि ये राजस्थान प्रिय पीरी में पूछा था उन्नीस सौ तिरानवे में, तो इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा। अब यहां पर देखिए भारत के सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है, तो आपको विशेष करिए करिएगा सालसेट। और सालसेट पर ही क्या है कि मुंबई स्थित है। कहां पर है? सालसेट जो द्वीप है ना, तो सालसेट जो द्वीप पर क्या है कि मुंबई स्थित है। कहां पर मुंबई स्थित है? तो यहां पर विशेष करके ध्यान रखिएगा कहां पे, तो सालसेट। और सालसेट की बात करें, सालसेट जो द्वीप है इसी पर क्या है कि मुंबई स्थित है, तो विशेष करके ध्यान रखिए। फिर पूछेगा, अब देखो बाबू सूची वन सूची टू को मिलान करिए, एक साइड में द्वीप दिया हुआ है, एक साइड में कहाँ अवस्थित है, यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में अगर बात करें एक बात ध्यान रखना कि इसकी मिलान की अगर बात करें तो ये तंग सोधे घर, ये क्या है कि कच्छ के खाड़ी में है, तो कच्छ की खाड़ी में यहाँ ये इसके साथ क्या है कि थ्री आपको बिरा। पीरम की अगर बात करें तो पीरम कहाँ है, तो खंभात की खाड़ी में, इसको विशेष करके ध्यान रखना कहाँ पे, तो खंभात के खाड़ी में बी फोर, तो बी फोर के विशेष करके ध्यान रखिए। द्वारिका कहाँ पे, तो कच्छ की खाड़ी में है, कहाँ पे है, सॉरी द्वारिका कहाँ पे, तो कच्छ के खाड़ी में है, तो यानी कि सी थ्री थी। उसके बाद दीव कहाँ है, तो आपको क्या है काठियावाड़ा, यानी कि डी वन। तो जिस ऑप्शन में क्या होगा three four sorry two four sorry, इसको विशेष करके ध्यान रखिएगा कि आपको काठियावाड़ा अरब सागर विशेष करके ध्यान रखिएगा, बी नंबर आपको थ्री फोर टू आपको वन, ठीक है, टू आपको क्या वन, तो इसको ध्यान रखिए। बी नंबर ये क्या है सही है। उत्तर प्रदेश पीसीएस आपको जीआईसी क्या 2010 में पूछा था। अब देखो बाबू, कह रहा है कि कोरी क्रीक निवेशित स्थित है, कहां पर निवेशित है, निवेशिका है, निवेशिका की बात कर रहा है कि निवेशिका स्थित है, तो यहाँ पर कच्छ के रण में, कहाँ पे, तो कच्छ के रण में। ये उत्तर प्रदेश पीसीएस मेंस 2018 और पीसीएस पीरी 2008 में पूछा था, इसको ध्यान रखिएगा। फिर कहता है सरक्रीक विवाद किन दो देशों के बीच है, तो सरक्रीक जो है राजहर सरक्रीक जो विवाद है तो भारत और पाकिस्तान के बीच है, तो भारत पाकिस्तान यानी कि ए नंबर सही है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपको कहता है, नेक्स्ट अब हम सभी देखेंगे, विशेष करके ध्यान रखिएगा कि अगर हम सभी बात करें तो नेक्स्ट हम सभी देखेंगे तो भारत के नदियों के बारे में और उस नदियों से जो रिलेटेड उसका जो है कि सहायक नदी है उसके बारे में देखेंगे इस घटना चक्र के, और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप सभी इसको सॉल्व करते चलिए और आगे बढ़िए। नेक्स्ट आपको मिलेंगे क्लास में लाइव। जय हिंद, जय भारत।